Hello everyone, welcome back to my channel kids learning fun. मैं हूं चेतना और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूं combined worksheet of class 1st, जिसके अंदर हमने कुछ सब्जेक्ट्स को कंबाइन करके वर्कशीट बनाया है, जिसमें हिंदी, इंग्लिश और मैथ्स के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम करेंगे Hindi subject. Question number 1, जोड़कर नए शब्द बनाओ। तो यहाँ पे हमें एक अक्षर दिया गया है और उसको इन अक्षरों के साथ जोड़ करके हमें एक नया शब्द बनाना है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगा। क ल कल, ज ल जल, न ल नल, ह ल हल, प ल पल। सो, इस प्रकार से हमें जो है वो शब्दों को जोड़ करके बनाना है। इससे क्या होता है ना कि अक्षरों के साथ जब आप दूसरे अक्षर को जोड़ करके नए शब्द बनाते हैं तो बच्चों को इनसे काफ़ी हेल्प हो जाती है अक्षरों को पढ़ने में भी और समझ करके लिखने में भी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें यहाँ पे दिया गया है, वर्णों को सही क्रम में लिखकर शब्द बनाओ। जिस प्रकार से इंग्लिश सब्जेक्ट के अंदर हमारे जंबल वर्ड्स होते हैं, इसी प्रकार से यहाँ पे अक्षरों को आगे पीछे करके लिखा गया है और बच्चों को आपको बोलना है कि इनको देखना है कि आगे पीछे करने से कौन सा नया शब्द बन के निकलता है। तो जैसे यहाँ पे दिया गया है म क ल, तो क्या बना? क ल म कलम। ग न र नगर नगर। ड़ क स सड़क सड़क। ह न र न है र नहर। ख त ब ब त ख बतख। तो इस प्रकार से आप बच्चों को वर्णों की हेल्प से उनको आगे पीछे करके नए शब्द बनाने के लिए दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, आ की मात्रा लगाकर शब्द लिखो और पढ़ो। तो यहाँ पे जो हमें शब्द बना के दिए गए हैं उनमें आ की मात्रा का यूज नहीं हुआ है, ये ऑलरेडी शब्द है, लेकिन हमें क्या करना है, बच्चों को बोलना है इनमें आ की मात्रा का यूज करो और फिर नए शब्द को बनाओ। तो चलिए देखते हैं, जैसे है क ल कल, तो हम इसमें आ की मात्रा लगाए, एक और आ की मात्रा लगाए तो बना काला। ब ल बल, आ की मात्रा लगा दी तो नया शब्द बन गया बाल। म न व, आ की मात्रा लगाई तो बना मानव। र ह त, आ की मात्रा लगा दी र में तो बना राहत। टमाटर, ट मा ट र टमाटर। पकवन, पकवन, पकवान। तो देखिए इस प्रकार से हमने नए शब्दों को आ की मात्रा की हेल्प से बना लिया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें यहाँ दिया गया है, जोड़कर शब्द पूरा करो। तो यहाँ पे एक वर्ण दिया गया है और यहाँ पे हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, इनको आपस में जोड़ना है एंड then यहाँ पे नया शब्द बनाना है। तो जैसे यहाँ लिखा है पाठशाला, क्या बना बच्चों? पाठशाला, पाठशाला।
पालक, पालक। पालना, पालना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीज़ों के रंगों के नाम लिखो। तो यहाँ पे हमें कुछ थिंग्स दी गई हैं, चीज़ दी गई हैं और उनके हमें बच्चों से नाम लिखवाने हैं। इससे बच्चों की जो रंगों के लिए जो उनकी जानकारी है वो बढ़ेगी। पालक, पालक कौन से रंग का होता है बच्चों? हरा। टमाटर, टमाटर होता है लाल। आम पीला। दांत सफेद। बाल काला। सेब लाल। सो, यहाँ पे हमारी फिनिश होती है हिंदी की Worksheet. सो, चलिए English Worksheet को अब हम स्टार्ट करते हैं। Match the following singular to plural. तो यहाँ पे हमें कुछ सिंगुलर दिए गए हैं और यहाँ पे हमें प्लूरल दिए गए हैं उसी के। तो हमें बच्चे को बोलना है इनको पढ़ करके इनको कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे दिया गया है शर्ट। शर्ट का होता है सिंगुलर का प्लूरल क्या बनेगा? शर्ट्स। तो यहाँ दिया गया है तो हम इसको इसके साथ मैच कर देंगे। Mango, mangoes. Book, books. Lady, ladies and chair, chairs. तो इस प्रकार से आप सिंगुलर और प्लूरल को बच्चों से मैच करवा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है match the female and male animals. तो यहाँ पे मेल और फीमेल का कॉम्बिनेशन दिया गया है, उनको बच्चों से मैच करवाना है। तो पहला हमें दिया गया है काउ। काउ का होता है बच्चों bull. Peahen, peacock. Lioness, lion. Duck, drake. Next question हमें यहाँ पे है राइट ए और एन इन दी ब्लैंक्स। तो यहाँ पे हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, उनके अंदर हमें ए और एन का यूज करना है। ए और एन हमारे होते हैं आर्टिकल्स। तो चलिए देखते हैं, ए का यूज करते हैं हम जहाँ पे हमारा जो वर्ड है वो कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है, और एन हम यूज करेंगे जहाँ पे हमारा वर्ड वॉवल से स्टार्ट हो रहा है, जैसे कि A E I O U. So egg, egg हमारा ई है यानी कि वॉवल से स्टार्ट हो रहा है, तो हम यहाँ लिखेंगे an egg. Dash book, B हमारा कॉन्सोनेंट है तो हम लिखेंगे a book. Pen, a pen. Umbrella, an umbrella. Glass, a glass. Ice cream, an ice cream. So इस प्रकार से हमने ए और एन का यूज किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है write the correct form of noun in the blanks. तो यहाँ पे हमें कुछ सेंटेंस दिए गए हैं और हमें करेक्ट फॉर्म ऑफ नाउन को चूज करके यहाँ पे लिखना है जो हमें यहाँ पे ब्रैकेट्स में दिए गए हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है she is eating a apple और एप्पल्स। She यानी कि सिंगुलर फॉर्म है तो हम क्या लिखेंगे? एप्पल।
A dog has four legs. There are three pen और पेन्स। थ्री यानी कि प्लूरल फॉर्म है तो हम लिखेंगे pens. There are six book और बुक्स, बुक्स because six है, वन से ज्यादा है तो हमें यहाँ पे प्लूरल फॉर्म लगेगा तो हमें लिखना है बुक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे complete the sentence with the helping verb. तो जैसा कि आप जानते हैं कि ये हमारी हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं is, am, are, was and were. So यहाँ पे हमें इन हेल्पिंग वर्ब से बच्चों को सेंटेंस कंप्लीट करने के लिए बोलना है। आई डैश स्लीपिंग, आई जो है वो सिंगुलर फॉर्म है तो यहाँ पे आएगा I am sleeping. The box dash heavy, the box is heavy. He was tired last night. The children were happy. The children were happy. तो यहाँ पे हमने कंप्लीट किया हमारी English Worksheet. सो अब हम करेंगे हमारी Maths Worksheet को स्टार्ट। सो फर्स्ट क्वेश्चन है write the numbers that comes. तो यहाँ पे हमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनका आंसर हमें यहाँ पे लिखना है। जस्ट बिफोर 232, 232 से पहले कौन सा नंबर आता है? सो, बच्चों 232 से पहले नंबर आएगा 231। जस्ट आफ्टर 157, 158, क्योंकि हमें इसमें वन नंबर ऐड करना है। बिटवीन 321 टू 323, 321 के बाद आएगा 322। What comes after 99? 100 यानी कि 100। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है write the number as shown on the abacus, also write the number name. तो यहाँ पे हमें कुछ नंबर्स दिए गए हैं, इनके अकॉर्डिंग हमें अबेकस पे उनको शो करना है और उनका नंबर लाइन जो है वो लिखना है। सो फर्स्ट क्वेश्चन है 42। सो 4 जो है वो हमारा टेंस की प्लेस पे है और 2 हमारा वंस की प्लेस पे है, तो उसी के अकॉर्डिंग हमें इन्हें अबेकस पे ड्रॉ करना है। तो 2 आएगा हमारा वंस की प्लेस पे, 1 2 एंड टेंस की प्लेस पे है 4, तो हमें यहाँ पे 4 बीट्स जो है वो ड्रॉ करनी है। अब हमें लिखना है यहाँ पे नंबर नेम किस चीज का, 42 का। सो, इसी प्रकार से हमें नेक्स्ट क्वेश्चन करना है 36। तो 36 में टेंस की प्लेस पे हम बनाएंगे यहाँ पे 3 बीट्स एंड वंस की प्लेस पे बनेंगे हमारे 6 बीट्स। 1 2 3 4 5 6 एंड यहाँ पे हमें लिखनी है स्पेलिंग यानी कि 36। इसी प्रकार से आपको नेक्स्ट क्वेश्चन भी करना है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है write as addition. So first number पे है 5 मल्टीप्लाई बाय 2। सो 5 को हमें कितने टाइम्स लिखना है, 2 टाइम लिखना है।
Three multiply by three, three plus three plus three, six multiply by two and three multiply by four. तो इनको भी इसी तरीके से आपको करवाना है बच्चों से। Next question we have, solve the multiplication problem. तो यहाँ पे आपको बच्चों को मल्टीप्लिकेशंस की प्रॉब्लम्स देनी है। यहाँ पे सिंपल क्या है, टेबल के थ्रू आपको बच्चों से कंप्लीट करवाना है। फोर टू जा एट, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री थ्री जा नाइन, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर एंड फिफ्टीन फाइव जा forty five. Next question we have, circle the greatest number and square the smallest number. तो यहाँ पे हमें कुछ नंबर्स दिए गए हैं और इनमें हमें जो ग्रेटेस्ट नंबर है उस पे सर्कल करना है एंड स्मॉलेस्ट नंबर पे स्क्वायर करना है। जो ग्रेटेस्ट नंबर है उस पे हमें करना है सर्कल। तो यहाँ पे देखेंगे ग्रेटेस्ट यानी कि सबसे बिगेस्ट नंबर 62, 22, 15, 99। तो ये हमारा ग्रेटेस्ट नंबर है, इसको हम सर्कल करेंगे और जो स्मॉलेस्ट नंबर है उस पे हमें स्क्वायर बनाना है। 100, 75, 120 एंड 300। सो ग्रेटेस्ट नंबर है हमारा 3, इस पे हम करेंगे सर्कल एंड जो स्मॉलेस्ट नंबर है उस पे हमें स्क्वायर करना है। सो थर्ड नंबर पे हमें दिया गया है 620 is the greatest number and 200 is the smallest number. तो इस पे हमने स्क्वायर कर दिया। 9500, 100 is the greatest number and जो स्मॉलेस्ट नंबर है वो है 54, तो इस पे हमने स्क्वायर बना दिया। सो, आज हमने discuss किया है combined worksheet of class 1st, जिसके अंदर हमने English, Maths एंड Hindi को कंप्लीट किया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की कंबाइंड वर्कशीट्स और भी लेके आ सकूं। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल नोटिफिकेशन पे जाके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। KidsLearningFun पे आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.